नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही अलग तरह के मर्डर केस के बारे में। एक उनतीस साल की लड़की का खून हुआ, उसकी लाश मिलने के बाद पुलिस ने छानबीन करनी शुरू कर दी। उन्हें खूनी का पता भी चल गया, लेकिन उसके बाद भी पुलिस उस खूनी को कभी पकड़ नहीं पाई। आप सोच रहे होंगे कि यह कैसे पॉसिबल है? अगर पुलिस के पास खूनी की सारी इंफॉर्मेशन थी तो उसे तुरंत अरेस्ट कर लेना चाहिए था। पुलिस उसे पकड़ने में नाकामयाब कैसे रही? दरअसल ये कहानी ही कुछ ऐसी है जिसके बारे में आप भी जब जानेंगे तो आपको भी बहुत शौक लगेगा। ये कहानी है एक ऐसे खूनी की जो पुलिस के हाथ तो नहीं लगा, लेकिन फिर भी उसे अपने कर्मों की काफी भयानक सजा मिली। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस कहानी को शुरू करने से पहले स्क्रीन के नीचे दिख रहे सब्सक्राइब वाले बटन को जरूर क्लिक कर दें। आप हमारे यूट्यूब चैनल के मेंबर बनकर भी हमें सपोर्ट कर सकते हैं, ताकि हम आगे भी आपके लिए ऐसी चौंका देने वाली crime ki kahaniya लाते रहें। 11 फरवरी 2011 को New Delhi railway station पर हमेशा की तरह भीड़ थी। अचानक वहां पर पुलिस को एक काला बैग मिला जो एकदम लावारिस पड़ा हुआ था। बैग को जब पुलिस ने खोला तो उनके होश उड़ गए, क्योंकि उसमें एक लड़की की लाश थी। उस लड़की की आइडेंटिफिकेशन के लिए पुलिस के पास कोई खास क्लू नहीं थे, सिवाय इसके कि उसकी कमर पर मोर पंख का एक टैटू बना हुआ था। पुलिस ने पब्लिक नोटिस भी जारी किए ताकि लड़की की फैमिली उनसे कांटेक्ट करे। उस वक्त मीडिया जगत में उस लड़की को लेकर बहुत ज्यादा सनसनी मच गई थी। उस लड़की को उन्होंने नाम दिया the girl with the peacock tattoo. तेरह दिन बाद भी जब लड़की की लाश को आइडेंटिफाई करने के लिए कोई नहीं आया, तब पुलिस ने फ्रस्ट्रेट होकर खुद ही लड़की का अंतिम संस्कार करने का फैसला कर लिया। जिस दिन उसका अंतिम संस्कार होना था, उसी दिन एक आदमी पुलिस के सामने आया। उस आदमी ने खुद को लड़की का पिता बताया और पुलिस को इतने दिनों के बाद उस लड़की का नाम पता चल ही गया, neetu solanki। अब पुलिस को एक लीड मिल गई थी। उन्होंने neetu solanki के बारे में और पता लगाने के लिए उसकी फैमिली और जान पहचान के लोगों से बातचीत करना शुरू किया। नीतू की बहन अलका से बातचीत करने पर यह पता चला कि नीतू एक लॉ ग्रेजुएट थी, जिसे कोई भी राह चलता लड़का आसानी से छेड़ नहीं सकता था, क्योंकि वो तुरंत उल्टा जवाब दे देती थी। वो 2010 तक एक कॉल सेंटर में जॉब करती थी। अचानक 2010 में ही उसने अपनी फैमिली को बताया था कि उसे सिंगापुर से एक जॉब ऑफर आया है और वो वहां जाकर शिफ्ट हो रही है।
पुलिस ये जानकर हैरान रह गई। उनके दिमाग में ये सवाल था कि अगर नीतू की जॉब सिंगापुर में लगी थी तो उसकी लाश यहाँ दिल्ली में कैसे मिली? नीतू की फैमिली भी इस बात को लेकर हैरान थी। हालाँकि पुलिस ने नीतू की पिक्चर्स भी अखबार और न्यूज़ चैनल्स में दी थी, लेकिन फिर भी नीतू के परिवार को लगा कि वो अगर सिंगापुर में है तो यहाँ उसका खून कैसे हो सकता है। इसी वजह से उन्होंने शुरुआत में पुलिस से कांटेक्ट भी नहीं किया था। लेकिन जब उन्हें इस बात का एहसास हुआ कि जिसकी लाश पुलिस को मिली है वो कोई और नहीं बल्कि नीतू ही है, तब जाकर उन्होंने भारी मन से पुलिस से कांटेक्ट किया। जब पुलिस ने और अच्छे से नीतू का बैकग्राउंड चेक किया, तब उन्हें पता चला कि वो कभी सिंगापुर गई ही नहीं थी। उसने अपनी फैमिली से झूठ कहा था कि वो सिंगापुर शिफ्ट हो गई है, जबकि वो दिल्ली में ही अपने बॉयफ्रेंड के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रह रही थी, जिसका नाम था raju gehlot। यही raju gehlot अब पुलिस का प्राइम सस्पेक्ट बन चुका था। पुलिस का शक यकीन में तब बदल गया जब उन्होंने राजू के ही एक कजन नवीन शौकीन से कांटेक्ट किया। नवीन पुलिस का कॉल आने पर घबरा गया और उन्हें सारी सच्चाई बता दी। राजू ने 11 फरवरी 2011 की सुबह नवीन को फोन किया था। उससे कहा था कि उसके हाथों नीतू का खून हो गया है। लाश को ठिकाने लगाने के लिए उसे नवीन की मदद चाहिए थी। नवीन ने जब मना कर दिया तो राजू ने खुद ही नीतू की लाश को बैग में भरकर नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर बैग फेंक दिया। आखिर कौन था ये raju gehlot जिसने इतने भयंकर हत्याकांड को अंजाम दिया? raju gehlot ने दिल्ली यूनिवर्सिटी से वोकेशनल स्टडीज में ग्रेजुएशन करने के बाद टूरिज्म के मास्टर्स की डिग्री ली और फ्रेंच भाषा में डिप्लोमा किया। अपनी नौकरी की वजह से उसे एयर india कॉलोनी वसंत विहार में रहने के लिए घर मिल गया था। नीतू और वो लिव इन रिलेशनशिप में थे। उसी दौरान उन्हें पता चला कि उनका गोत्र एक ही है। india में कई जगह एक गोत्र वालों को भाई बहन माना जाता है। नीतू को लगा कि अगर ये बात उसने अपनी माँ बाप को बताई तो वो कभी भी शादी के लिए नहीं मानेंगे। इसी वजह से उन्होंने अपने रिलेशनशिप को सीक्रेट रखने का फैसला लिया। वो दोनों कुछ टाइम अपनी अपनी नौकरी छोड़कर बैंगलोर शिफ्ट हो गए थे, लेकिन पैसों की तंगी की वजह से उन्हें वापस 20 जनवरी 2011 को दिल्ली आना पड़ा। अब वो दिल्ली में भी किराए के मकान में रह रहे थे, जिसका किराया सात हजार रुपए था। धीरे धीरे बेरोजगारी और पैसों की तंगी की वजह से उनमें झगड़े होने लगे। राजू के परिवार के पास काफी सारी प्रॉपर्टी थी। नीतू बार बार राजू को फोर्स करती थी कि अपने पिता से बात करके प्रॉपर्टी में हिस्सा मांगे, लेकिन राजू उसकी बात टाल देता था। नीतू एक जिद्दी लड़की थी और राजू भी काफी गुस्सैल इंसान था। उनके बीच मुंह से होने वाली लड़ाई अब हाथापाई में बदल गई थी।
नीतू अपने घर वालों को अक्सर स्काइप कॉल करती थी ताकि उन्हें लगे कि वो अभी सिंगापुर में ही है। उसने अपनी बहन को खून से एक दिन पहले जब स्काइप कॉल किया था तो बहन ने उसके माथे पर चोट के निशान देखे थे। उसने पूछा भी कि यह चोट का निशान कैसे लगा, लेकिन नीतू ने बोल दिया कि वो सीढ़ियों से गिर पड़ी थी। इसके बाद कभी उसकी बहन को भी उसका कॉल नहीं आया। आई तो सिर्फ़ नीतू की मौत की खबर। बाद में पुलिस को पता चला कि नीतू ने 11 फरवरी की सुबह राजू की बहन को कॉल किया था। वो उससे राजू के परिवार का एक फ्लैट बेचने के लिए कह रही थी। राजू की बहन ने जब मना किया तो नीतू ने उससे भी झगड़ा करना शुरू कर दिया। राजू को यह बर्दाश्त नहीं हुआ और उसी वक्त हाथापाई इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि उसके हाथों नीतू की मौत हो गई। राजू ने नीतू की बॉडी को बैग में डाला। पहले उसका यह प्लान था कि बैग को रेलवे स्टेशन पर ही छोड़कर ट्रेन से कहीं दूर निकल जाएगा या फिर रास्ते में ही किसी सुनसान जगह पर ट्रेन से बैग को धक्का दे देगा। वो एक ऑटो रिक्शा में बैठकर रेलवे स्टेशन तक आया, लेकिन स्टेशन पर बैग स्कैन करने वाली मशीन को देखकर थोड़ा घबरा गया। अगर बैग स्कैन हो जाता तो पता चलता कि उसके अंदर लाश है। इसी वजह से राजू ने बैग वहीं स्टेशन पर ही एक सुनसान जगह पर रख दिया और किसी से फोन पर बात करने का नाटक करते हुए धीरे धीरे बैग से दूर होकर वहाँ से चला गया। बाद में पुलिस और मीडिया को वो बैग मिला। कातिल raju gehlot है, ये तो पता चल गया था, लेकिन वो कहाँ है ये अब भी एक सवाल था। इंक्वायरी जब आगे बढ़ी तो पता चला कि राजू जिस किराए के फ्लैट में नीतू के साथ रहता था, वह महीना पूरा होने से पहले ही उसने किराया दे दिया था, ताकि मकान मालिक नीतू के बारे में कोई पूछताछ ना करे। उसने मकान मालिक से कहा था कि वो विदेश जा रहा है। यह आखिरी बार था जब raju gehlot को उस एरिया में देखा गया था। उसके बाद इंस्पेक्टर रितेश कुमार और उनकी टीम ने राजू का पता लगाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो उनके हाथ नहीं लगा। बीच में उसके गोवा में होने की लीड मिली थी, जिसकी वजह से क्राइम ब्रांच की टीम वहाँ डेढ़ दो महीने के लिए डेरा डाल ली, लेकिन फिर भी राजू हाथ नहीं लगा। राजू के परिवार वाले भी पुलिस के टच में थे। उनके पास एक लेटर आया जिसका पता पुलिस को चला। लेटर में से एक सिम कार्ड मिला और लेटर में राजू ने अपने भाई को लिखा था कि इस सिम को लगाकर उससे बात करें। ये सिम मुंबई के परेल एड्रेस पर लिया गया था। पुलिस वाले अभी भी उम्मीद कर रहे थे कि राजू उन्हें मिल जाएगा, इसलिए उन्होंने वहाँ छापा मारा, लेकिन पता चला कि स्टेशन के बाहर सिम बेचने वाले के नाम पर इस सिम को लिया गया था।
राजू ने उन्हें एक बार फिर से चकमा दे दिया था। एक बार तो पुलिस की टीम राजू को खोजते हुए नेपाल तक चली गई थी, लेकिन वहाँ भी उनके हाथ कुछ नहीं लगा। राजू ने इस बीच लगभग पंद्रह मोबाइल्स और पंद्रह सिम कार्ड्स का इस्तेमाल इतनी चालाकी से किया कि पुलिस भी उसकी लोकेशन को समझने में काफ़ी कंफ्यूज हो गई। raju gehlot न सिर्फ़ दिल्ली पुलिस की मोस्ट वांटेड की लिस्ट में आ चुका था, बल्कि उसके सिर पर दो लाख का इनाम भी रखवाया गया था, ताकि जनता से उसके बारे में कोई जानकारी मिल सके। लेकिन राजू फिर भी नहीं मिला। राजू और पुलिस वालों के बीच ये चूहे बिल्ली का खेल कुछ दिनों तक और चला, लेकिन उसके बाद पुलिस का हौसला कमज़ोर पड़ने लगा। अब उन्हें धीरे धीरे इस बात का यकीन होने लगा था कि राजू ने अपनी चालाकियों की वजह से उन्हें हमेशा के लिए चकमा दे दिया है। लेकिन क्या राजू वाकई बचा रह पाया? वक्त निकलता गया। neetu solanki murder केस को अब आठ साल बीत चुके थे। इस केस पर सबसे ज़्यादा वक्त बिता चुके इंस्पेक्टर रितेश कुमार को अचानक 25 जून 2019 को एक कॉल आया। कॉल के दूसरी तरफ़ मौजूद शख्स ने कहा कि जिस शख्स की उन्हें तलाश है, वो गुड़गांव के पारस हॉस्पिटल में एडमिट है। रितेश कुमार समझ चुके थे कि जिस शख्स की यहाँ बात हो रही है, वो और कोई नहीं बल्कि राजू ही है। पुलिस फटाफट गुड़गांव के पारस हॉस्पिटल पहुँची, लेकिन वहाँ पहुंचकर भी उनके हाथ कुछ नहीं लगा, क्योंकि raju gehlot हमेशा हमेशा के लिए इस दुनिया को अलविदा कह चुका था। वहाँ पहुंचकर पुलिस को सिर्फ़ एक यही बात नहीं पता चली, ऐसी और भी कई बातें थीं जो सामने आने पर उनके होश उड़ गए थे। raju gehlot काफ़ी वक्त से रोहन दाहिया नाम से गुड़गांव की एक बड़ी इंफोटेक कंपनी में काम कर रहा था। कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई करते वक्त उसने आधार कार्ड, पैन कार्ड, यहाँ तक कि टेंथ और ट्वेल्थ के सर्टिफिकेट्स भी नकली बनवाए थे। जब राजू उर्फ़ रोहन दहिया के कलीग से पुलिस ने पूछताछ की तो उसकी सच्चाई जानकर वो सारे लोग एकदम शॉक्ड रह गए थे। कंपनी में काम करने वाले लोगों के हिसाब से रोहन दहिया एक बहुत ही गंभीर और मेहनत करने वाला इंसान था। कंपनी में काम करने के दौरान उसकी सैलरी भी बढ़ी और साथ ही उसके प्रमोशन भी हुआ। गुड़गांव में काम करते वक्त वो जिस घर में पेइंग गेस्ट की तरह रह रहा था, वहाँ भी किसी को उस पर किसी तरह का शक नहीं था। वो बस बाकी लोगों की तरह काम पर जाता और कभी-कभी दोस्तों के साथ अपने रूम पर पार्टी करता। कंपनी में काम कर रहे बाकी 500 लोगों की तरह रोहन दहिया भी एक साधारण एम्प्लॉय था, जिसके पास्ट के बारे में कोई नहीं जानता था। वो कंपनी में सबसे एकदम तमीज से बात करता और वो बातें भी ज्यादातर काम से ही रिलेटेड होती थीं। कंपनी में अपने अच्छे कंडक्ट की वजह से वो जल्द ही आठ लोगों की टीम को लीड भी करने लगा था।
राजू को रोहन दहिया के नाम से जानने वाले कंपनी के लोगों को उसकी एक आदत बहुत अजीब लगती थी। वो कभी भी स्मार्टफोन्स नहीं लेता था। 2019 में जब हर किसी के पास स्मार्टफोन था, तब भी वो कीपैड वाले फ़ोन से ही काम चला रहा था। अगर कोई उससे उस कीपैड वाले फ़ोन के बारे में पूछता तो उसे यही जवाब मिलता कि वो कीपैड वाले फ़ोन के साथ ज़्यादा कंफर्टेबल है। raju gehlot ने बीते आठ सालों में अपने परिवार से भी पुलिस प्रेशर की वजह से बिल्कुल कांटेक्ट नहीं रखा था, जिसकी वजह से उसके कलीग्स को उसकी पास्ट लाइफ के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं पता था। अचानक ही राजू को लीवर सिरोसिस की प्रॉब्लम हुई, जिसका असर उसकी दोनों किडनीज पर भी हुआ, जिसकी वजह से उसके कलीग्स ने कंपनी की ही एक इंश्योरेंस स्कीम के चलते उसे हॉस्पिटल में एडमिट करवाया। राजू डॉक्टर्स को भी अपना पूरा नाम बताने से काफी ज्यादा झिझक रहा था, लेकिन जैसे ही उसे पता चला कि उसका अंत नजदीक है, उसने अपनी सारी सच्चाई डॉक्टर्स को बता दी और फैमिली वालों से कांटेक्ट किया। आठ साल बाद raju gehlot के परिवार वालों को उसके बारे में पता चला, वो भी तब जब वो हॉस्पिटल बेड पर अपनी अंतिम साँसें गिन रहा था। राजू का परिवार पुलिस वालों के सामने ही उसकी डेड बॉडी को लेकर गया और उसका अंतिम संस्कार कर दिया। इस केस की सबसे खास बात यह रही कि राजू कोई हिस्ट्री शीटर नहीं था, लेकिन फिर भी वो अपनी मौत तक हमेशा पुलिस से बचता रहा। वो बहुत चालाक इंसान था, जिसे जाली डॉक्यूमेंट्स बनवाने के बारे में पूरी जानकारी थी। इन आठ सालों में ना जाने उसने कितनी बार अपने नामों को बदला होगा और कहां-कहां रहा होगा। दिल्ली पुलिस उसे दुनिया भर में ढूंढ रही थी, लेकिन वो उनसे बस एक किलोमीटर दूर गुड़गांव में बैठा एक अच्छी पोस्ट पर नौकरी कर रहा था। पुलिस के अनुसार raju gehlot के बार-बार बचने में सबसे बड़ा हाथ जाली डॉक्यूमेंट्स का भी था। पुलिस वालों ने कहा कि देश में जाली डॉक्यूमेंट्स बनवाना और उन्हें यूज करना काफी ज्यादा आसान हो गया है। इन डॉक्यूमेंट्स को बनाने वालों के खिलाफ कुछ स्ट्रिक्ट एक्शन लेने चाहिए, जिससे पुलिस जल्दी से मुजरिम तक पहुँच सके और वो उन्हें बार-बार चकमा ना दे पाए। क्या आपको लगता है कि जिस raju gehlot को पुलिस सजा नहीं दे सकी, उसे कुदरत ने सजा दे दी? हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएँ और अगर आपको इस तरह की और भी इंटरेस्टिंग कहानियां चाहिए तो हमारे चैनल की मेंबरशिप लेना ना भूलें। मिलते हैं अगली कहानी में, तब तक अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।